तो आज हम यह देखेंगे जनरली अकसर मैंने देखा है maximum cases में लोगों को नहीं पता होता है कि होता क्या है क्या काम करता है क्यों यूज करना चाहिए कैसे यूज करना चाहिए इसका सबसे बड़ा पॉइंट यह है कि टैंप डीवी की बैस्ट प्रैक्पिस क्या होनी चाहिए लोग हमेशा confused रहते हैं टैंप डीवी होता है क्यों है टैंप डीवी अगर नहीं होगा तो क्या होगा टैंप डीवी अगर हम अलग रखें या सेम वाइल सिस्टम में रखें इस तरह के questions हमेशा आते हैं हमारे दिमाग में यह टैंप डीवी का जो concept है मैं रेक्वेश्ट कर इतना important topic है यह आपको MS SQL में help नहीं करने वाला यह आपकी future में जितने भी database system है सबके लिए एक around एक thought process है टैंप डीवी एक्चुली क्या होता है क्यों काम करता है क्या जरूरत है तो MS SQL के संदर में बात करूं तो MS SQL में हमेशा एक instance पर एक टैंप डीवी database होता है यह possible नहीं है कि आप हर एक database का separate टैंप डीवी बना दो MS SQL के case में अभी तक का जो latest update है मेरे दिमाग में अभी तक इन होने हर एक instance लेवल पर टैंप डीवी बना रखा है तो दिस इस कंसिडराइज शेर्ड डेटावेस पूर ओल ऑवर दे इस्स्टैंस मतलब जितनी एक इस्स्टैंस में जितनी भी डेटावेस है उनके लिए यह शेर्ड डेटावेस है जिसमें आपके जितनी भी टैंप बी रिस्पॉन्सीबल होता है एक instance के लिए हावयवर कई इस्से डेटावेस है और भी है जो हर एक डेटावेस का अपना separate टैंप डीवी भी बनाते हैं ठीक है लेकिन MSSQELE के केस में इंस्टेंस पर एक टैंप डीवी ठीक है तो यह तो होगी इसकी basic understanding MSSQELE में हमारे पास केवल एक टैंप डीवी होता है राइट पढ़ेंगे कि एंट्रोडेक्शन होता है लाइफ ओप देंपरेरी ऑब्जक्ट कि जो टेंपरेरी ऑब्जक्ट हम बनाते हैं या बनते हैं या जो भी एप्लिकेशन के थूरू मेंटेनेंस के थूरू फिर उसके बाद हम समझेंगे कि टैंप डीवी का आर्खिटेक्चर क्य करते हैं जिससे हम पाफॉमेंस गिटना करें और कैसे हम टैंप डीवी को मोनीटर करेंगी ठीके इंड यह क्या होता है वो डिसकर करेंगे ठीके कि किसको क्या कौटा लोकेट कर दिया यह सारे एजिंडा में बात करेंगे ठीके cat picture क्या होती है यह वाली cat cat है लेकिन यह tempdb के संदर्ब में क्या होता है वो हम discuss करें भी ठीक है जैसे कि मैं भी बता रहा था आपको tempdb basically एक shared space है for all the database उसमें आप अगर internal object में join aggregation function यूज़ कर रहे हैं तो वो tempdb को यूज़ करता है वहाँ पर calculation करता है cursor होता है cursor basically क्या होता है कि just suppose करो आपके पास सो से ज्यादा कोई list item है आपना query करी और आपको हर एक item के अगेंश्ट में कुछ operation कराना है तो उस time पर कई developer cursor use करते हैं तो वो क्या होता है one by one track करता है आपको पहले पहले record के लिए कोई operation करेगा फिर दूसरे record के लिए करेगा तो कई cases में cursor को हम most expensive object मांते हैं which is avoid I mean generally cases में लोग कहते हैं कि cursor को avoid करना चाहिए however यह time db का इस्तिमाल करता है ठीक है इन इन स्टीड ओफ ट्रिगर्स टिगर्स मैंने अपने कई वीडियो में बता है कि ट्रिगर हमेशा event के दौरां इस case में भी कई वार हम time db का इस्तिमाल करते हैं ठीक है बर्जन स्टोर dml ट्रिगर्स यूज होते हैं online index रिविल्ड जब करते हैं तब time db का इस्तिमाल होता है isolation जब हम snapshot isolation यूज होता है तब हम time db का स्तिमाल करते हैं उसके अलावा जो query operation में जो sort operation होता है तो टैम टेबल क्या होता है एक ऐसी टेबल आपने जो बनाई जब आप कोईरी लिख रहे हैं आप डवलपर हो और आपने कोईरी बनाए आप चाहते हो कि एक टेबल बना दे हम तो वह हमेशा हैस से स्टार्ट होगी और उस कोईरी का मतलब यह होगा कि वह आपनेटिकली टेम टेबल में टेम डेटावेस में बनेगी तो उसका वह कई बार करता है कि हम उसको एक सेशन के लिए बना रहे हैं कई बार हम टेबल बनाके भूल जाते हैं डेवलपर क्या करते हैं टेबल बनाए और भूल गया उन्होंने उसको उसको इसको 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 इस पूल गये तो वहpurndb में रहती है तो इस त Chair के में अगर इस को जैती हैं तो हो सकता है कि आपकी टेवल वह एकजिस्ट करती रहा थे आपका ऊन्नेसरी भरतार है कई वारत काई डवलपर को मैं ने खाया है वो हウरको आपकी एक्राइरिचर करते हैं और टेम से डेटा फैच करने की कोसिस करते हैं कई केसिस में यह अच्छा डवलपमेंट की निशानी नहीं होती है हमें वाइड करना चाहिए टेम्टेबल को ज्यादा यूज नहीं करना चाहिए ठीक है उसके और भी मेकनेजिम में और भी बहुत सारे तरीके हैं जिससे हम इस सार कर सकते हैं कैसे हम अपने डे-टो-डे लाइफ में अगर इस तरह की प्रॉब्लम्स आ रही हैं तो हम कैसे कंट्रोल कर सकते हैं तो एस जैम सबको पता है कि यह शेयर्ड गलुबल ऑलो केशन मैप होता है इसका मतलब यह होता है कि मैने पहले भी बतायत है कि मिक्ष्ट इस रीज टू फाइंड फ्री पेज इंद चूजनी एक्सटेंट मतलब पी एफस क्या करता है वो देखता है कि आपके एक्सटेंट में कितने पेज फ्री है जिसको वह वहां पर यूज कर ले और उसको उसमें कोई डेटा डाल दे तो यह सारे स्टर ऐसे स्टीच में क्या होता है कि जब भी आपका डेटा स्टौर होता है तो फिजिकल बोलते देटर के बनके से पेंद बन बोलते हैं और एक और होता है जिसमें हम केबल सिंगल सॉट आप ऑब्जेक्ट का पेज़ रखते हैं ठीक है और अब हम एक और टेक्नलोजी की बात करते हैं इसमें PFS PFS क्या होता है आपके free pages को read करने में आपको help करता है तो यह mechanism होता है कि कि अगर आपके pages free है उस exchange में वह आपको rate करने में help करेगा ठीक है तो तीन चीज़ें याद रख लो SGM PFS and latches latches क्या करता है तो जो आपकी memory होती है उस memory को control thread को control करने में help करता है ठीक है ठीक है कि 2006 से थोड़ सा improvise हुआ temp की cases में और अब इतना ज्यादा tuning की जरूत नहीं होती है 2006 के बाद से temp db में काफी improvement हुआ पहले इसमें बहुत सारी administrative requirement रहती थी अब की case में यह सारी चीज़ें थोड़ा सा improvise किया माइक्रोसॉफ न खुद दी ठीक है सो हाव मेनी टेम फाइल बेस्ट करेंट विज्डम कैन बी फाउंड इस आर्टिकल सो यह एक आर्टिकल में देख रहा था यह माइक्रोसॉफ्ट का यह मैं आपको वीडियो की description डाल दूँगा आप खुद भी देख लोगे बट जेनरल थम थम रूल यह है यह हम क्या करते हैं number of if the number of logical processor is less than or equal to 8 then use the same number of data files मतलब अगर आपके मैं चार logical processor हैं तो हमेशा data files आप उसके बराबर यूज करो यह थम रूल है जनरल रूल है टम डिवी की best practice के point of view से जितने भी नए बर्जन आ रहे हैं 2016 के बाद से MS SQL ने है Microsoft ने है खुदी यह चीज अपने लेवल पर सॉट आउट कर लिए जब आप installation करते हो तो उसमें 10DB configuration का अलग से एक बिजाड आता है बिजाड के दौरान एक windows open होती है जिसमें दिखा होता है कि आपके जितने प्रॉसेशर है उसके basis पर वो automatically उतनी number of file create कर देता है जब हम 2016 के पहले के जो versions थे उस case में हमें यह best practice manually खुद से apply करने होती थे तो क्या थम रूल है कि अगर if the number of logical processor is less than or equal to 8 then use the same number of data files as logical processor तो मैंने क्या बोला अगर 8 और 8 से कम है तो आप उतने number of files को बनाएंगे 10 db के case में अगर उससे ज़्यादा है तो तब भी हमें 8 data files बनाना है इससे ज़्यादा नहीं बनाना है and then if you contention continue increase the number of data file by multiples of four तो इसका मतलब क्या होता है contention का होता है कि आपका इतना data है कि आप 8 file बना रहे हैं और उससे ज़्यादा आपके पास processor है और उसके बाद आपको लग रहा है कि 10 db contention हो रहा है contention का मतलब traffic जो होता है ना आपके पास 8 gate है और भीड इतनी ज़्यादा है कि आप वो gate से लोग निकली नहीं पार रहे हैं तो आप किया कहा है और आपके पास गेट दो 16 हैं लेगन आपने eight gate खोलें ऐसे समझो तो अगर आपने आट गेट खोलें और आप कहा रहा है कि नहीं निकल पा रही है हमें आउट करना इनको या अंदर जाना इन लोगों को इतने ज्यादा लोग हो गए है तो हम क्या कहते हैं कि ठीक है फिर आठ के बाद चार और खुल दो फिर देखो कि गन्ट्रोल हो रही है चीज़ें के नहीं क्या थमरूल बना इसी स्लाइट पर खतम करेंगे इस वीडियो को फिर नेक्स वीडियो में डिसकस करेंगे थमरूल यह बना कि चार या चार आठ के बीच वे अगर हमारे प्रॉसेसर्स हैं या मतलब आठ से कम है तो नंबर आफ प्रॉसेसर्स के बेसिस पर ही हमें डेटा बनानी है वालकर उससे ज्यादा है तो भी हम आठ ही फाइल बनाएंगे लेकिन अगर आपको लग रहा है कि नहीं हमारा टैम डीवी का कंटेंशन ज्यादा है कंटेंशन के बारे में मैं बताए हिंदी में बेरी सिंपल सब्दों में कि आपके पास ट्राफिक बहुत नहीं तो इस आप लोगों को यह कैसे पता लगेगा कि कि तना ट्रेफिक एक टैम पे कितना सारा लॉड है और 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 क्या बैस्ट प्रैक्टिस आपके बारे में वहम अगले वीडियो में पढ़ेंगे तो उस सारी चीजों को हमें कैसे पता करना है उससे पहले मैं आपको बस बेस्ट करेंट विजडम आपको एक के भी आर्टिकल के तक ले जा रहा हूं मैं देख रहा हूं कि आर्टिकल के बारे में हमारे पास तो आमको तो जन्रली जैसे गौरफ टैंप डीवी से लेटर प्रॉब्लम आती है ना तो इस्टेंस को सिंगल इदर मोड में डालके एक आप देख सकते हो कि कैसे हमें निकालना है आयो वेटिंग कैसे निकालना है तो इस इंफोमेशन गिव यू लॉट अफ इंफोमेशन तो यह मैं आपको यह आर्टिकल आपको पिंग करने वाला हूं आप इसको जरूर रीट करें ठीक है तो नेक्स्ट वीडियो में हम डिसक कैसे कंप्रोमाईज करेंगे ठीक है तो यह सारी चीज़ें हम अभी टिसकस करेंगे टेम्टीवी के बारे में एक्स वीडियो ना ठीक है चलो see you